पाठ क्रमांक तेवीस माझा अनुभव भाग दोन. सबक नंबर तेईस मेरा तजुर्बा हिस्सा दुवम. ऐका व वाचा सुनो और पढ़ो. शाळा सुटली मी घरी आलो. स्कूल की छुट्टी हुई और मैं घर आया. शाळा मतलब स्कूल. इकडे तिकडे पाहिले तर आई झोपलेली दिसली. यहाँ वहाँ देखा तो माँ सोई हुई नजर आई. यावेळी ती अशी कधीच झोपत नाही. इस वक्त वो ऐसे कभी नहीं सोती. मी आईजवळ गेलो. मैं माँ के पास गया. आई, तुला बरं वाटत नाही का? मैंने पूछा, माँ तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं क्या? असे विचारत मी तिच्या शेजारी बसलो. ये पूछते हुए मैं माँ के पास में बैठ गया. आईच्या अंगाला हात लावून पाहिला. मैंने माँ को छू कर देखा. आईला खूप ताप आला होता. माँ को बहुत तेज बुखार था. ताप मतलब बुखार. तिचे अंग तापाने फणफणत होते. उसका जिस्म बुखार से तप रहा था. मी लगेच थंड पाणी घेतले, स्वच्छ रुमाल घेतला. मैंने झट से ठंडा पानी लिया. थंड मतलब ठंडा. और साफ सुथरा रुमाल लिया. स्वच्छ मतलब साफ. तो थंड पाण्यात बुडवला. उसे मैंने ठंडे पानी में डुबोया. मी आईच्या कपाळावर रुमालाच्या घड्या ठेवू लागलो. मैं माँ के माथे पर रुमाल की पट्टियाँ रखने लगा. कपाळावर मतलब माथे पर. काही वेळाने आईचा ताप थोडासा कमी झाला. कुछ देर में माँ का बुखार थोड़ा सा कम हो गया. मी डॉक्टरांकडे गेलो, त्यांना घरी घेऊन आलो. उसके बाद मैं डॉक्टर के पास गया और उन्हें घर लेकर आया. डॉक्टरांनी आईला तपासले, औषधे लिहून दिली. डॉक्टर साहब ने माँ को चेक किया और उसके बाद दवाई लिख के दी. औषधे मतलब दवाई. मी आईला चहा करून दिला. मैंने माँ को चाय बनाकर दी. थोड्या वेळाने आईला झोप लागली. थोड़ी देर में माँ को नींद लग गई. मी घर आवरले, घर स्वच्छ झाडून घेतले. मैंने घर की साफ सफाई की और घर में झाड़ू लगाई.